हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और नए अपडेट्स सबसे पहले पाने।
प्यार हुआ, इकरार हुआ, शादी हुई, फिर काटी तीन महीने की जेल। ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। कबीर का ये दोहा तो आपने ज़रूर सुना होगा, जिसका मतलब होता है यदि कोई प्रेम के केवल ढाई अक्षर ही अच्छी तरह से पढ़ ले तो वही सच्चा ज्ञानी माना जाता है। कुछ ऐसा ही प्रेम मनीष और प्रभा ने भी किया, लेकिन इस प्रेम के ज्ञान को लड़की के परिजन नहीं समझ पाए। जी हां, ऐसा ही एक मामला मध्य प्रदेश के छतरपुर में देखने को मिला है। 22 साल के मनीष मिश्रा जो एक साल पहले 20 साल की प्रभा दुबे को दिल दे बैठते हैं। प्रभा जो उत्तर प्रदेश के बांदा जिले की लखनपुर गांव की रहने वाली हैं, जो अपनी बहन के यहाँ चहतारा गांव अक्सर आती रहती थी, तो वहीं मनीष मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले के गौरिहार के रहने वाले हैं। इत्तेफाक से मनीष की बहन का ससुराल भी चहतारा ही है, जहां मनीष का आना जाना लगा रहता था। दोनों एक दूसरे के पड़ोसी थे और यहीं से शुरू होती है दोनों की प्रेम कथा। बताया जाता है कि अपने परिजनों से चोरी छुपे मनीष और प्रभा अपने इस रिश्ते को आगे बढ़ाते जाते हैं और एक साल बाद दोनों मंदिर में शादी कर लेते हैं। साथ ही वकील की मदद से अपनी रजामंदी का शपथ पत्र भी दे देते हैं। बताया जाता है कि शादी के बाद प्रभा अपने ससुराल में पति मनीष के साथ खुशी-खुशी रहने लगती है, क्योंकि मनीष के घर वालों की इस शादी से कोई एतराज़ नहीं था। शादी के चार दिन बाद ही यानी सत्रह अप्रैल की रात ग्यारह बजे लड़की के घर वाले पुलिस के साथ मनीष के घर से प्रभा को ये कहकर ले जाते हैं कि धारा एक सौ चौंसठ के तहत लड़की के बयान होने हैं, क्योंकि प्रभा के परिजन ने मनीष के विरुद्ध थाने में एफआईआर दर्ज करवाई है। लड़की के साथ ही पुलिस शादी का ओरिजिनल नोटरी एफिडेविट भी ले जाती है। लेकिन मनीष जब पता करते हैं तो उन्हें उनके खिलाफ कोई एफआईआर अब थाने में नहीं मिलती है। अपनी पत्नी को पाने के लिए मनीष ने इलाहाबाद हाई कोर्ट की शरण भी ली थी, जहां उन्होंने बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका दायर की थी। मनीष का आरोप है कि लड़की के घर वालों ने प्रभा को अपनी कैद में रखा हुआ है। साथ ही आठवीं कक्षा की फर्जी मार्कशीट बनवाकर प्रभा को नाबालिग बता रहे हैं। जबरदस्ती उसकी शादी किसी दूसरे से की जा रही है। लेकिन कहते हैं ना कि यदि आपको कानून का ज्ञान न हो और आप पढ़े लिखे भी न हो तो आपको कोई भी अपने शिकंजे में ले सकता है, और यही मनीष के साथ होता है। जब मनीष को कमासिन थाना बांदा जिला उत्तर प्रदेश पुलिस ये कहकर बुलाती है कि लड़की के एक सौ चौंसठ के बयान होने हैं, आप यहाँ आ जाइए और लड़की ले जाइए। मनीष वहाँ पहुँचते हैं तो मनीष से कहा जाता है कि आपको एक साइन करना है, इसके बाद प्रभा को आप ले जा सकते हैं। जैसे ही मनीष हिंदी में अपना नाम लिखते हैं वैसे ही उनके हाथ में हथकड़ी डाल दी जाती है।
मनीष बताते हैं कि मेरे ऊपर आईपीसी की धारा तीन व तीन के तहत केस दर्ज किया गया, लेकिन दूसरी तरफ लड़की को नाबालिग बताया जा रहा, तो फिर मेरे खिलाफ पॉक्सो एक्ट क्यों नहीं लगाया गया? उनका कहना है कि लड़की ने मजिस्ट्रेट के सामने धारा एक के तहत मेरे पक्ष में बयान दे दिए हैं। हम दोनों ही बालिग हैं और हमने मर्जी से ही शादी की थी। मैंने प्रभा से प्यार किया और शादी भी की, लेकिन लड़की के परिवार ने पैसों की दबंगई से मुझे जेल में डलवा दिया। तीन महीने से भी अधिक दिनों की जेल काटने के बाद अब मनीष बाहर हैं। मनीष कहते हैं कि मुझे इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरत एक वकील और मीडिया की है जो मेरे दर्द को बयां कर मुझे न्याय दिला सकते हैं। हालांकि प्रभा दुबे ने मजिस्ट्रेट के सामने एक के तहत अपने को बालिग बताते हुए साफ तौर पर यह कह दिया है कि मैं मनीष मिश्रा से प्यार करती हूं और हमने शादी भी कर ली है, लेकिन मेरे घर वाले इस शादी के खिलाफ हैं। अब देखना यह होगा कि लड़की के परिजन के विरोध के बावजूद क्या मनीष और प्रभा की इस लव स्टोरी को कानूनन मान्यता मिल पाएगी।